इंडिया में किये कंपणी की आने वाली गाड़ियां कौन कौन सी हैं तो आज मैं आपको यही बताऊंगो जो किये कंपणी की आने वाली कारे हैं टॉपलिस प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए किया स्टींजर Stinger एक sport sedan car होगी इंडिया में इसकी expected launching date है अपरेल 2021 यानि ये भी दो मईने हैं इस गाड़ी को आने में गाड़ी में petrol engine को option मिलेगा और गाड़ी की looking काफी शांदार होगी इंटीरियर भी काफी लाजवाब होगा और गाड़ी के expected extra room कीवद 50,000,000 रुपे की यानि महेंगी कार होगी फिर आई किया इस पॉल्टेज ये एक midsize SUV गाड़ी होगी इंडिया में और इसकी expected launching date है अपरेल 2021 ये गाड़ी diesel petrol दोने engine के option में और दोने ही transmission के option में इसमाँ आपको 6 airbag, panoramic sunroof, tanway, electrically adjustable driver seat और गाड़ी के expected extra room कीमत 25,000,000 रुपे की फिर आई किया एकसीड ये भी SUV गाड़ी ही होगी और इसकी expected launching date है जून 2021 ये गाड़ी diesel और petrol दोने engine के option में और दोनों ही transmission के option में इसमें dual zone climate control, cruise control, 10.25 इंच की touch screen, infotainment system और 12.3 इंच का fully digital instrument cluster और गाड़ी के expected extra room कीमत 20,000,000 रुपे की फिर आई Kia Sorento ये भी SUV गाड़ी ही होगी इसकाड़ी के expected launching date है अगस्त 2021 इसकाड़ी में petrol engine का option मिलेगा इसकाड़ी में आपको बड़ा petrol engine मिलेगा और गाड़ी के expected कीमत 25,000,000 रुपे की फिर Kia Rio इस sedan car होगी किया company की और इसकाड़ी के expected launching date है अगस्त 2021 इसकाड़ी में अभी petrol engine का option मिलेगा जो कि manual transmission के साथ मिलेगा और गाड़ी के expected कीमत 8,000,000 रुपे की फिर Kia Picanto ये hatchback गाड़ी होगी और इसके expected launching date है December 2021 ये गाड़ी भी petrol engine के option मिलेगी manual transmission के साथ और गाड़ी के expected action room कीमत 7,000,000 रुपे की फिर Kia Carnival 2022 ये गाड़ी luxury M.U.V गाड़ी होगी इस गाड़ी के expected launching date है March 2022 Carnival का facelift version launch किया जाएगा इंडिया में जिसके चलते इसका exterior काफी शांदार कर दिया जाएगा और interior भी काफी luxury कर दिया जाएगा इस गाड़ी में भी diesel engine ही मिलेगा और गाड़ी के expected कीमत 26,000,000 रुपे की फिक्किया सॉल ये SUV गाड़ी होगी इस गाड़ी के expected launching date है October 2022 ये गाड़ी petrol engine के option मिलेगी manual और automatic दोनों transmission के option के साथ और गाड़ी के expected कीमत 10,000,000 रुपे की फिर ये लास्ट किया की ये हेच बैक गाड़ी होगी और इस गाड़ी को launch कर जाएगा नवंबर 2022 में इस गाड़ी में भी petrol engine ही मिलेगा manual और automatic दोनों transmission के साथ यानि option मिलेगा आपको इसा भी choice कर सकते हैं और गाड़ी के expected action room कीमत 9,000,000 रुपे की तो मैंने आपको किया company की जो गाड़ी आने वाली हैं वो बताई हैं इंडिया में आपको इन मेंसे किस गाड़ी का इंतजार है हमें comment box में उसका नाम बताईए